दोस्तों, अगर आप अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड भूल गए हैं और उसको रीसेट भी नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि रीसेट करने के लिए, न्यू पासवर्ड चेंज करने के लिए आपको पहले करंट पासवर्ड की जरूरत पड़ेगी, और वो अगर आपके पास करंट पासवर्ड ही नहीं है तो आप उसको कैसे चेंज कर सकते हैं। यानी कि आप करंट पासवर्ड के बिना फेसबुक का पासवर्ड रीसेट भी नहीं कर सकते हैं और आप उसको लॉगिन भी नहीं कर सकते हैं किसी भी अदर डिवाइस में। तो अगर आप अपने फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड भूल गए हैं तो कैसे पता करेंगे, वो मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूं कि आप अपने फेसबुक अकाउंट का करंट पासवर्ड ही पता कर पाएंगे। तो सिंपल सी वीडियो है, सिंपल सा तरीका है। मैं आपको आज की वीडियो में ये तरीका बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने फेसबुक आईडी का पासवर्ड देख सकते हैं, वो भी अपने ही Mobile में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपके मन में कोई भी सवाल है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर Instagram पर भी मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए Mobile की स्क्रीन पर ले जाकर मैं आपको दिखा देता हूं कि फेसबुक अकाउंट का पासवर्ड आप कहां से पता कर सकते हैं। तो Mobile की स्क्रीन आपको यहाँ पर नज़र आ गई होगी। आपको अपने Mobile में सबसे पहले फेसबुक को ओपन कर लेना है। मैं फेसबुक अकाउंट को यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ। तो फेसबुक अकाउंट ओपन होने के बाद आपको ऊपर थ्री लाइन्स पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद फिर से सेटिंग में जाना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का, ऊपर ही ऊपर मिलेगा ये वाला ऑप्शन, इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको पासवर्ड का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का। तो इसमें आपको चेंज पासवर्ड का ऑप्शन मिलेगा, लॉगिन लिखा हुआ है यहाँ पर। तो चेंज पासवर्ड पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप अपना पासवर्ड चेंज कर सकते हैं अगर करना चाहें तो। लेकिन आपको इससे पहले करंट पासवर्ड की जरूरत पड़ेगी, और करंट पासवर्ड अगर आपको पता है तो यहाँ पर टाइप कर दीजिए, उसके बाद न्यू पासवर्ड और फिर रीटाइप न्यू पासवर्ड, यानी आपका पासवर्ड यहाँ पर चेंज हो जाएगा, आप उसको फिर अदर डिवाइस में लॉगिन कर सकते हैं। लेकिन आपके पास करंट पासवर्ड ही नहीं है तो आप क्या करेंगे, इसके लिए आपको बैक जाना है और करंट पासवर्ड आप कैसे पता कर सकते हैं वो मैं आपको आगे बताने जा रहा हूँ। तो करंट पासवर्ड पता करने के आपके पास दो तरीके हैं, मैं दोनों तरीके आपको बता रहा हूँ। सबसे पहले आपको अपने Mobile में क्रोम ब्राउजर ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको ऊपर ही ऊपर कॉर्नर में थ्री डॉट नजर आएंगे, इस पर क्लिक करना है और अब चले जाना है आपको सेटिंग्स में। सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड का। तो पासवर्ड का ऑप्शन आपको देखने के लिए यहाँ पर मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और पासवर्ड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके जो भी सोशल मीडिया से रिलेटेड अकाउंट्स हैं, Instagram है, फेसबुक है, सबके पासवर्ड आपको यहाँ पर शो हो जाएंगे। यहाँ से आप अपने पासवर्ड देख सकते हैं। और इसके बाद दूसरा तरीका मैं आपको बताता हूँ कि कहाँ से आप अपना पासवर्ड देख सकते हैं। बैक चले जाना है और बैक आने के बाद आपको अपने Mobile में जीमेल को ओपन कर लेना है। जीमेल आपने यहाँ पर ओपन कर लिया है। तो जीमेल को ओपन करने के बाद आपको ऊपर ही ऊपर कॉर्नर में अपनी प्रोफाइल का जो लोगो होता है, प्रोफाइल की फोटो आपकी लगी होती है, उस पर आपको क्लिक कर देना है। और इसके बाद आपको गूगल अकाउंट में एंटर हो जाना है। आपको यहाँ पर गूगल अकाउंट वाला ऑप्शन आपको नजर आ जाएगा, इस पर क्लिक करके। तो गूगल अकाउंट में एंटर होने के बाद आपको यहाँ पर थोड़ा साइड में करना है इसको, और यहाँ पर एक सिक्योरिटी का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा, सिक्योरिटी पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको चले जाना है बिल्कुल नीचे ही नीचे।
नीचे नीचे आ जाना है बिल्कुल, और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा पासवर्ड मैनेजर का। तो ये ऑप्शन नीचे नीचे देखने के लिए मिलेगा, तो पासवर्ड मैनेजर पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर भी आपने जितने भी अकाउंट्स अपने Mobile में बनाए हुए होंगे तो वो पासवर्ड आपके यहाँ पर सेव हो जाते हैं। जीमेल में यानी गूगल अकाउंट में आपके पासवर्ड जो भी अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं किसी भी अकाउंट का, किसी भी एप्लीकेशन का, तो वो पासवर्ड आपके यहाँ पर सेव हो जाते हैं। तो आपका फेसबुक है, Instagram है, सभी के पासवर्ड आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। तो आप अपने फेसबुक का करंट पासवर्ड पता करने आए तो आपको फेसबुक का ऑप्शन यहाँ पर मिल जाएगा। फेसबुक पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो Facebook Ka Password आप देख सकते हैं। और फेसबुक का करंट पासवर्ड मिलने के बाद आप वहाँ पर फेसबुक के चेंज पासवर्ड वाले ऑप्शन में जाकर वहाँ पर अपने पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं और इस तरह आसानी से आपका पासवर्ड भी चेंज हो जाएगा। और पासवर्ड चेंज ना करना चाहे तो आप करंट पासवर्ड को ही यूज कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको अगर फेसबुक अकाउंट को किसी भी अदर डिवाइस में लॉगिन करने में प्रॉब्लम आ रही है पासवर्ड के लिए, तो पासवर्ड को आप आसानी से पता कर सकते हैं। और उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।